Hello everyone and once again welcome to Umar Tazkeer YouTube channel, myself Umar Tazkeer. Guys last के वीडियो में हम लोगों ने देखा था किस तरीके से हम लोग हमारे जो ई कॉमर्स बेस्ड इवेंट्स होते हैं उनको सेटअप कर सकते हैं। बट गाइस जो प्रोसेस हम लोगों ने देखी थी वो हम लोगों ने एक वर्डप्रेस वेबसाइट के ऊपर देखी थी कि अगर कोई वर्डप्रेस की वेबसाइट है और उसके ऊपर फेसबुक पिक्सल वाले जो हमारे ई कॉमर्स के इवेंट्स होते हैं उनको अगर हमें सेटअप करना है तो किस तरीके से हम लोग सेटअप कर सकते हैं यूजिंग अ प्लगइन, और प्लगइन को हम लोगों ने यूज करके सारी चीजें प्रैक्टिकली देखी थी। इस पर्टिकुलर वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं कि वही सारे इवेंट्स जो कि हमारे जैसे होते हैं व्यू कंटेंट, ठीक है, और ऐड टू कार्ट या इनिशिएट चेकआउट या परचेज, अगर इन्हीं सारे इवेंट्स को हम लोगों को सेटअप करना है एक ऐसी वेबसाइट के ऊपर जो वर्डप्रेस की वेबसाइट नहीं है, एक कस्टम कोडेड वेबसाइट हो, किस तरीके से हम लोग जीटीएम के हेल्प से इसको सेटअप कर सकते हैं। गाइस जीटीएम में भी हमें दो तरीके मिलते हैं या दो ऑप्शंस मिलते हैं या दो ऐसी वेज हैं जिनके थ्रू आप लोग इसको समझ सकते हैं कि हम लोग इस पूरी चीज़ को इंटीग्रेट कर सकते हैं, पूरी चीज़ को सेटअप कर सकते हैं हमारे कस्टम कोडेड जो वेबसाइट होती है उसके ऊपर भी। तो गाइस यहाँ पर जो मैं वेबसाइट ले रहा हूँ वो ज़रूर मैं वर्डप्रेस की वेबसाइट ले रहा हूँ, बट यहाँ पर मैं कोई भी जो है प्लगइन को यूज़ नहीं करने वाला हूँ, सारी चीज़ें मैं आपको जीटीएम की हेल्प से बताऊंगा। तो गाइस सबसे पहले हम लोग का जो इस पर्टिकुलर वीडियो का टॉपिक है वो ये है कि ई कॉमर्स बेस्ड इवेंट्स किस तरीके से हम लोग सेटअप कर सकते हैं जीटीएम के ऊपर। अगर ई कॉमर्स बेस्ड इवेंट्स में अभी आपको प्रॉब्लम है कि ई कॉमर्स बेस्ड इवेंट्स क्या होते हैं, तो आप समझ जाएं कि जो व्यू कॉन्टेंट होता है, ये जैसे कोई हमारी वेबसाइट के पेज के ऊपर विजिट करता है, व्यू कॉन्टेंट हो गया, इनिशिएट चेकआउट हो गया, इनिशिएट चेकआउट हो गया यहाँ पर, और उससे पहले हमारा ऐड टू कार्ट यहाँ पर हो गया, ऐड टू कार्ट जो हमारे इवेंट होता है। हम चाहते हैं गाइस कि ये सारे इवेंट्स जो है वो हमारे फेसबुक पिक्सल के अंदर जाएं। तो गाइस अगर कोई इवेंट जो है हमारी वेबसाइट के ऊपर होगा, गाइस आपको पता है कि हमारा जो फेसबुक पिक्सल है वो उस पर्टिकुलर इवेंट को भी कैप्चर करेगा। यहाँ पर जो फेसबुक पिक्सल हेल्पर है वो, तो अभी आप देख सकते हो मैंने इस वेबसाइट को बिल्कुल क्लीन कर दिया, यहाँ पर कोई भी जो फेसबुक का पिक्सल है वो नहीं है। तो बिल्कुल स्क्रैच से हम लोग सेटअप करने वाले हैं यहाँ पर जो हमारे ई कॉमर्स के इवेंट्स होते हैं उनको। तो भाई जैसे मैंने आपको बताया कि दो तरीके हैं जिनकी हेल्प से हम लोग इस टाइप के जो हमारे इवेंट्स हैं उनको सेटअप कर सकते हैं। तो गाइस एक तो तरीका ये है कि हम लोग यहाँ पर जो हमारे कस्टम कोड्स हैं उनको हम लोग यूज़ करके जो हमारे ई कॉमर्स के इवेंट्स हैं उनको सेटअप कर सकते हैं। जो हमारे कस्टम कोड्स हैं या जो हमारे इवेंट स्निपेट हैं, ठीक है, या हमारे जो इवेंट पिक्सल्स हैं, ठीक है, इवेंट पिक्सल्स जो हमें फेसबुक देता है। जैसे स्टार्टिंग में जब मैं आपको पिक्सल के बेसिक्स बता रहा था तो मैंने आपको बताया था कि फेसबुक में जनरली दो तरीके के पिक्सल्स होते हैं। एक हमारे पिक्सल होता है जो बेस पिक्सल होता है, जो बेसिकली हमारे कोई भी वेबसाइट का जब पेज लोड होता है तो वो पेज व्यू इवेंट को जो है वो फायर करता है। तो जनरली नॉर्मली हम लोग अपनी वेबसाइट्स के ऊपर हमारा बेस पिक्सल लगा देते हैं, बट कई बार हमें जब कुछ स्पेसिफिक इवेंट्स को कैप्चर करना होता है तो हमें जो हमारे इवेंट पिक्सल हैं उनको फायर करना होता है। तो किस टाइप से मैनुअली इवेंट पिक्सल को हम लोग जो है वो फायर करेंगे डिफरेंट डिफरेंट कंडीशंस के ऊपर अपनी वेबसाइट के, तो that is basically कि e commerce based events pixel को हम लोग फायर करेंगे with the help of GTM. एक तो तरीका ये है। दूसरा तरीका ये है गाइस कि हमारे पास जो है बहुत सारी फेसबुक पिक्सल की टेम्पलेट्स होती हैं जो कि बेसिकली हम लोग को मिल जाती हैं GTM के अंदर ही, तो उसकी हेल्प से किस टाइप से हम लोग इस चीज़ को सेटअप कर सकते हैं। सेम ही चीज़ सेटअप होगी, ठीक है, किस तरीके से हम लोग इसको सेटअप कर सकते हैं हम देखेंगे। तो दोनों ही चीज़ों को इस पर्टिकुलर वीडियो में हम लोग कवर करेंगे। फिर भी एक दो एडवांस चीज़ें हैं जो इस पर्टिकुलर वीडियो में नहीं हो पाएंगी, उसको हम लोग आगे कवर करेंगे। तो वीडियो को पूरा एंड तक देखना, एक एक चीज़ इस वीडियो के इंपॉर्टेंट है, क्योंकि अगर आपने ये चीज़ नहीं समझी तो फिर आगे जो इन्हांस्ड ई कॉमर्स बेस्ड चीज़ें होती हैं उनको आप नहीं समझ पाएंगे, जो पैरामीटर्स बेस्ड चीज़ें होती हैं उनको आप लोग नहीं समझ पाएंगे, जो डायनेमिक चीज़ें बहुत सारी जो आ, हम लोग फेसबुक के पिक्सल में सेंड करते हैं वो आप नहीं समझ पाएंगे, डेटा लेयर में भी आपको समझने में प्रॉब्लम होगी। तो गाइस ज़रूरी है कि सबसे पहले आप इस पर्टिकुलर वीडियो को समझने की कोशिश करें और at the end of this video आपको ये समझ में आएगा कि इस तरीके से भी अगर हम सेटअप करते हैं तो कुछ लिमिटेशंस हैं। फाइन, तो मैं सारी चीजें आपको बता रहा हूं ताकि आपका बेस बहुत ज्यादा स्ट्रांग हो जाए। फाइन, तो चलिए गाइस शुरू करते हैं हम लोग और सेटअप करना शुरू करते हैं e commerce events on our website, right, Facebook के पॉइंट ऑफ व्यू से। तो गाइज अगर मैं यहाँ पर GTM के ऊपर आ जाऊं, सबसे पहले गाइज हमें एक ही चीज करनी है, हमें हमारा जो बेस फेसबुक का बेस पिक्सल है उसे हमें फायर करना है। तो मैं यहाँ पर डाल देता हूँ एक बार फेसबुक पिक्सल और ये बेस पिक्सल, ठीक है। तो ये हमारा फेसबुक का बेस पिक्सल हो गया, इसको हमें फायर करना है हमारे सभी पेजेस के ऊपर। तो गाइज हम लोग जो हमारा कोड है उसको यहाँ से पिक कर लेंगे। आपको पता है यहाँ इवेंट मैनेजर के अंदर हमें हमारा जो कोड है वो मिल जाता है। तो हम इवेंट मैनेजर के अंदर लॉगिन करके हमारे जो कोड है उसको ले लेंगे और फिर उस कोड को हम लोग जो है अपने वेबसाइट के ऊपर फायर कर देंगे सारे ही पेजेस के ऊपर। तो मैं एक बार इसमें लॉगिन करके ना कोड जो है वो आपके वेबसाइट के ऊपर लगा देता हूँ। इस पिक्सल के लिए हम लोग क्या करेंगे, यहाँ पर फ्रॉम अ न्यू वेबसाइट के ऊपर जाएंगे हम लोग, इंस्टॉल कोड मैनुअली के ऊपर जाकर गाइज ये जो हमारा कोड है, कॉपी कोड जो आप देख रहे हो यहाँ पर, ठीक है, ये हमारा बेस कोड है, इसको हमें पेस्ट करना है। मैं कॉपी कर लूंगा इसको, इस कोड को मैं यहाँ पर पेस्ट कर देता हूँ। एंड गाइज इसको मुझे फायर करना है ऑल पेजेस के ऊपर, तो मैं ऑल पेजेस यहाँ पर सेलेक्ट कर लूंगा और इस पर्टिकुलर कोड को मैं फायर कर दूंगा अपनी वेबसाइट के सभी पेजेस के ऊपर। तो ये जो हमारा बेस पिक्सल है ये हमारा सभी पेजेस के ऊपर इंटीग्रेट हो जाएगा। तो गाइज इवेंट पिक्सल्स अगर हमें फायर करने हैं तो उससे पहले हमें ये समझना होगा कि हमारी वेबसाइट के ऊपर बेस पिक्सल होना चाहिए। Without base pixel event pixel किसी भी काम के नहीं है। तो गाइज यहाँ पर जो आप देख सकते हो हमारा जो बेस पिक्सल है वो फायर हो रहा है। अगर मैं GTM में जाकर इसको प्रीव्यू एंड डिबग करता हूँ तो आप देख सकते हो हमारा बेस पिक्सल जो है वो फायर हो रहा है। फाइन, तो हमारा बेस पिक्सल जो है सेटअप हो गया है। अगर मैं इसको सबमिट कर दूं और यहाँ पर इसका जो वर्जन का नेम है वो लिख देता हूँ, मैंने फेसबुक बेस पिक्सल जो है उसको सेटअप किया है, तो मैं यहाँ पर ये चीज़ लिख देता हूँ। एंड गाइज मैं इसको कर देता हूँ पब्लिश, तो हमारा जो कंटेनर है वो लाइव हो जाएगा और हमारा जो बेस पिक्सल है वो हमारी वेबसाइट के ऊपर सेटअप हो जाएगा। फाइन, तो अब अगर मैं अपनी वेबसाइट को रिफ्रेश करता हूं तो आप देखोगे कि जो फेसबुक का पिक्सल हेल्पर है वो इस चीज़ को आपको बताएगा कि जो बेस पिक्सल है वो आपकी वेबसाइट के ऊपर लग चुका है। फाइन।
तो गाइज़ यहाँ पर अगर मैं अपनी वेबसाइट के ऊपर आता हूँ और वेबसाइट पे आने के बाद अगर मैं रिफ्रेश करता हूँ तो आप देखोगे कि ये जो फेसबुक पिक्सल हेल्पर है ये इस चीज़ को रिकॉर्ड कर रहा है कि आपकी वेबसाइट के ऊपर एक पिक्सल लग चुका है और वो पिक्सल पेज व्यू इवेंट जो है वो यहाँ पर हमारे इवेंट्स मैनेजर में भेज रहा है। बट गाइज हमारी रिक्वायरमेंट ये तो है नहीं। गाइज हमारी यहाँ पर जो रिक्वायरमेंट है वो ये है कि अगर कोई भी हमारे इस पर्टिकुलर प्रोडक्ट के ऊपर जाता है तो हम यहाँ देखना चाहते हैं कि व्यू कॉन्टेंट यहाँ पर लिखा हो। उसी तरीके से अगर कोई यहाँ पर हमारा व्यू कार्ट ओपन करता है या कार्ट वाले सेक्शन के ऊपर जाता है तो मैं चाहता हूँ कि यहाँ पर जो है वो add to cart as event record हो, या अगर वो प्रोसीड करता है और चेकआउट के ऊपर जाता है तो यहाँ पर चेकआउट जो है वो रिकॉर्ड हो। उसी तरीके से अगर यहाँ पर ऑर्डर कंप्लीट होता है, जैसे कि मैं इंफॉर्मेशन डमी इंफॉर्मेशन भर के अगर मैं प्लेस ऑर्डर करता हूँ तो यहाँ पर अगर ऑर्डर कंप्लीट होता है, ठीक है, कोई परचेज होती है, तो हम यहाँ पर चाहते हैं कि जो परचेज इवेंट है वो फायर हो। तो गाइज इसको हम लोग किस तरीके से कर सकते हैं, मैंने आपको बताया था कि फेसबुक अपने बेस पिक्सल के साथ साथ आपको डिफरेंट डिफरेंट इवेंट पिक्सल्स भी देता है। उन इवेंट पिक्सल को आपको जहां पर भी ये इवेंट हो रहा है उस कंडीशन के ऊपर आपको फायर करना है, तो वो चीज़ एज इवेंट आपके इवेंट्स मैनेजर के अंदर रिकॉर्ड हो जाएगी। जैसे मैं आपको बता देता हूँ, यहाँ पर आप देख सकते हो ये फेसबुक का जो ऑफिशियल डॉक्यूमेंटेशन है उसमें आप देख सकते हो, जैसे अगर मैं यहाँ पर जो है परचेज इवेंट देखूँ तो आप देख सकते हो कि ये वाला, ये जो कोड है ये हमें फायर करना होगा उस पेज के ऊपर या उस कंडीशन पे जब परचेज हमारी कंप्लीट होती है। तो अगर हम ये करते हैं तो फिर जो फेसबुक, अ, का पिक्सल हेल्पर है ये ट्रैक कर पाएगा कि जो एक परचेज है वो हुई है हमारी वेबसाइट से। फाइन। इसी तरीके से इनिशिएट चेकआउट वाली कंडीशन के ऊपर अगर हम इस पर्टिकुलर इवेंट को फायर कर दें, इनिशिएट चेकआउट वाली कंडीशन के ऊपर अगर हम लोग इस पर्टिकुलर जो, अ, हमारा पिक्सल है या कोड है, ये जो इवेंट कोड है, इसको हम फायर कर दें तो फिर ये इन्फॉर्मेशन हमारे इवेंट मैनेजर में भेज देगा कि जैसे ही कोई इनिशिएट चेकआउट पेज के ऊपर आएगा कि एक इनिशिएट चेकआउट इवेंट हुआ है। तो इसको किस तरीके से हम लोग कर सकते हैं। तो गाइस मैं यहाँ पर क्लिक करूंगा, ठीक है, इसको कॉपी कर लेता हूँ एक बार के लिए और इसको मैं नोटपैड में ले लेता हूँ कि मुझे इसको पेस्ट करने की ज़रूरत पड़ेगी। एक चीज़ आप ध्यान रखना, आप थोड़ा सा अगर स्क्रिप्ट स्क्रिप्ट इसके आगे पीछे यूज़ कर लोगे तो ज़्यादा बेहतर होगा आपके लिए। जैसे मैं यहाँ पर स्क्रिप्ट जो है वो ओपन कर देता हूँ और यहाँ पर मैं जो स्क्रिप्ट है उसको मैं क्लोज कर दूंगा एक बार के लिए। सो इसको, इस पर्टिकुलर कोड को या इस पर्टिकुलर पिक्सल को, छोटा सा पिक्सल ही है ये, जावा स्क्रिप्ट कोड है, आप देख सकते हो, ठीक है। तो इस पर्टिकुलर कोड को हमें फायर करना है एक ऐसी कंडीशन के ऊपर जहां पर इनिशिएट चेकआउट हो रहा है। तो गाइज मैं वापस आ जाऊंगा अपने GTM के ऊपर और यहाँ पर मुझे एक नया जो है वो टैग फायर करना है और मान लेता हूं ये जो हमारा टैग है ये इनिशिएट चेकआउट है, ठीक है, ये मैं लिख देता हूं यहाँ पर इनिशिएट चेकआउट, ठीक है, ये इनिशिएट चेकआउट के लिए टैग है और ये फेसबुक का इवेंट है। तो ये भी चीज़ मैं मेंशन करना चाहूँ तो मैं ये चीज़ क्विकली यहाँ पर मेंशन कर देता हूँ कि ये फेसबुक का एक इवेंट है और ये जो इवेंट है ये इनिशिएट चेकआउट है, ठीक है। और टैग कॉन्फ़िगरेशन में हम लोग जाएंगे और यहाँ पर कस्टम एचटीएमएल में जाने के बाद यहाँ पर आप देख सकते हो मैंने ये कोड पेस्ट कर दिया। अब ये वाला कोड कब फायर हो, the condition is all pages, no, the condition is specific page, ठीक है, कि अगर वो पेज लोड होता है तो हमें इस पर्टिकुलर कोड को फायर करना है। तो पेज जो है that is actually initiate checkout page, ठीक है। तो मैं यहाँ लिख देता हूँ this is initiate checkout page. तो गाइज अगर ये पेज लोड होता है तो हम बोलेंगे कि हमारा जो इनिशिएट चेकआउट है उसका एक इवेंट जो है वो हुआ हुआ है। तो इस पेज की जो कंडीशन है वो मैं ले लेता हूँ कि page view, some page views हमें लेने के, ऑल पेज व्यूज नहीं है, ठीक है। और यहाँ पर मैं ले लूंगा जहाँ पर जो पेज यूआरएल है इट मस्ट कंटेन चेकआउट, ठीक है। ये जो पेज यूआरएल हमारा इसके अंदर चेकआउट होना ही चाहिए, ठीक है। और मैं इसको कर देता हूँ सेव। तो यहाँ पर आप देख रहे हो इसके अंदर चेकआउट तो है ही है, ठीक है। इस पर्टिकुलर पेज के ऊपर अगर हम बात करें, जब चेकआउट के ऊपर हम जाएंगे, यहाँ पर जैसे मैं आता हूँ तो आप देख रहे हो ये चेकआउट है, इट कंटेन्स चेकआउट, ठीक है। अगर आप एग्जैक्टली करना चाहते हो तो आप एग्जैक्टली लेकर भी कर सकते हो यहाँ पर, ठीक है। इनिशिएट चेकआउट पेज की जो कंडीशन है, पेज यूआरएल इक्वल्स, ठीक है, उसके बेसिस पर भी आप कर सकते हो कि पेज यूआरएल कंटेन्स नहीं है। अगर पेज यूआरएल इक्वल्स दिस होगा तभी जो है हमारा ये वाला जो टैग है वो फायर होगा। तो this is the condition to fire tag, this is the trigger. Guys एक बार मैं क्विकली यहाँ पर मेक श्योर कर लूंगा कि जो यहाँ पर पेज यूआरएल कंटेन्स है वो ही चेकआउट हो, और उसके बाद गाइज हम लोग इसको सेव कर देंगे, ठीक है। एंड गाइज उसके बाद मैं टैग्स पे वापस आ जाता हूँ यहाँ पर। तो आप देख सकते हो यहाँ पर हमारा एक फेसबुक इवेंट के रिलेटेड जो है वो टैग बन चुका है। अब हमें गाइज क्विकली ना प्रीव्यू एंड डिबग करके इसको चेक करना है कि ना टैग इस कंडीशन पे फायर कर रहा है या नहीं भी कर रहा है, ठीक है। तो मैं क्विकली ना प्रीव्यू एंड डिबग जो है वो मैं यहाँ से ओपन कर लूंगा, ठीक है। प्रीव्यू एंड डिबग गाइस हम लोग यहाँ पर ओपन कर लेते हैं और इसको ओपन करने के बाद आप देखो यहाँ पर टैग असिस्टेंट कुछ रिकॉर्ड करता रहेगा, तो टैग्स नॉट फायर्ड, ये वाला जो हमारा टैग है ये फायर नहीं हुआ, ठीक है। होम पेज के ऊपर ये फायर भी नहीं होगा। अगर मैं इस प्रोडक्ट को ओपन करता हूँ, ठीक है, इस प्रोडक्ट को, तो गाइस यहाँ पर आप देख सकते हो ये वाला जो हमारा ट्रिगर है लॉन्ग स्लीव्स, ये आपको यहाँ पर दिख रहा है। और इस केस में भी हमारा जो बेस पिक्सल है वो फायर हुआ। अगर मैं समरी के ऊपर जाऊँ तो टोटल कितनी बार हमारा बेस पिक्सल फायर हुआ है वो भी आप देख सकते हो। दो बार बेस पिक्सल फायर हुआ है, क्योंकि बेस पिक्सल तो हर पेज के ऊपर फायर होगा। तो दो मैंने पेजेस लोड हुए तो दो बार जो है बेस पिक्सल फायर हुआ, लेकिन अभी तक हमारा जो ये इवेंट है, इवेंट वाला जो ये कोड है हमारा, ये नहीं फायर हुआ। तो गाइस मैं वापस आ जाता हूँ यहाँ पर और इस बार मैं क्विकली सीधे एक बार हम लोग चेकआउट के ऊपर ही चलते हैं। मैं व्यू कार्ड करता हूँ यहाँ पर और गाइस मैं प्रोसीड टू चेकआउट करता हूँ। जैसे मैं गाइस प्रोसीड टू चेकआउट करूंगा यहाँ पर, ठीक है, जैसे ही मैं प्रोसीड टू चेकआउट करूंगा और मैं वापस आता हूँ यहाँ पर, तो आप देखते हो मैं जैसे ही चेकआउट वाले पेज के ऊपर जाता हूँ, आप देख लो यहाँ पर फेसबुक का इवेंट जो पिक्सल है वो इनिशिएट हो गया। और अगर मैं यहाँ पर आता हूँ तो क्या इसने रिकॉर्ड किया, देख रहे हो आप, इनिशिएट चेकआउट जो है ना वो इसने रिकॉर्ड किया हुआ है यहाँ पर कि जो है इनिशिएट चेकआउट जो है वो एक इवेंट हुआ हुआ है। ये फेसबुक पिक्सल हेल्पर ने भी रिकॉर्ड किया। इसका मतलब ये वाला इवेंट जो है अब हमारा जो यहाँ पर आप देख रहे हो इवेंट मैनेजर, इसके अंदर भी रिकॉर्ड हुआ होगा कि इनिशिएट चेकआउट हुआ है। तो गाइस इस टाइप से हम लोगों को डिफरेंट डिफरेंट कंडीशंस के ऊपर कि अगर जो है हमारा ऐड टू कार्ट का यूआरएल जो है वो लोड होता है तो हमें यहाँ से जो हमारा ऐड टू कार्ट का कोड है उसको हमें फायर करना पड़ेगा। यहाँ पर आप देखो ये ऐड टू कार्ट का कोड है, इसको हमें फायर करना पड़ेगा। बट गाइस इससे पहले हमारा जो फेसबुक का बेस पिक्सल है वो फायर होना चाहिए। आपको ये मेक श्योर करना पड़ेगा कि इस कोड से पहले आपका फेसबुक का जो बेस पिक्सल है वो फायर होना चाहिए, वरना ये नहीं होगा। तो इसके लिए आप एक और चीज़ कर सकते हैं, जैसे आप जब GTM के ऊपर जाएंगे और जब आप इस इवेंट पिक्सल को क्रिएट करेंगे, ठीक है, जैसे मैं यहाँ पर आ जाता हूँ, देखो ये वाला हमारा इवेंट पिक्सल है, वो हमारा बेस कोड था। अगर आप इवेंट पिक्सल को क्रिएट करेंगे तो यहाँ पर आपके पास एडवांस सेटिंग्स में एक ऑप्शन होता है कि आप टैग सीक्वेंसिंग करना चाहते हैं, ठीक है। तो मैं कह रहा हूं कि इस पर्टिकुलर टैग के फायर होने से पहले एक टैग फायर होना चाहिए which is actually हमारा जो बेस पिक्सल है वो। तो हमारा जो बेस पिक्सल है वो फायर होना चाहिए, ठीक है। तो मैं सेव कर देता हूं इसको। तो आप इस चीज़ को भी कॉन्फ़िगर कर लें और उसके बाद अगर आप फिर से प्रीव्यू करना चाहें एक बार के लिए क्विकली, तो हम लोग इसको प्रीव्यू कर सकते हैं यहाँ पर, ठीक है। एक बार फिर से हम लोग प्रीव्यू कर लेते हैं ताकि एक बार और चेक हो जाए और आपको जो चीज़ें हैं वो समझ में आने लगे। फाइन। तो गाइज यहाँ पर मैं क्विकली ना चेकआउट वाले पेज के ऊपर पहुँचता हूँ। डायरेक्टली हम लोग चेकआउट वाले पेज के ऊपर ही पहुँचेंगे। यहाँ से मैं ऐड टू कार्ट करूँगा, ठीक है। यहाँ से मैं ऐड टू कार्ट कर देता हूँ, व्यू कार्ट कर देता हूँ मैं यहाँ से, and then we will proceed to checkout page. तो गाइज यहाँ पर आप देखो, जैसे ही आप चेकआउट पेज के ऊपर आओगे, आप देखते हैं कि पिक्सल में क्या हमारे पास यहाँ पर लोड हुआ। देख रहे हो आप, इनिशिएट चेकआउट यहाँ पर भी आपके जो है वो शो हो रहा है। और यहाँ पर भी देखो आप, जैसे मैं यहाँ पर जाता हूँ, इनिशिएट चेकआउट जो है वो यहाँ पर जो है वो शो होता है आपको, मतलब इवेंट इनिशिएट चेकआउट जो है वो इवेंट हमारा इवेंट कोड जो है वो फायर हो रहा है। गाइज ये तो ये वाला तरीका हो गया जो मैंने आपको बताया था कि आपके पास कस्टम कोड्स हैं जो फेसबुक ने दिए हुए हैं, उन कोड्स को आपको डिफरेंट डिफरेंट कंडीशंस के ऊपर जो है वो फायर करने हैं। फाइन। अब गाइज इस चीज की एक लिमिटेशन है, ये बात आप बहुत ध्यान से समझिएगा। गाइज यहां पर एक चीज तो रिकॉर्ड हो गई कि हमारा जो इनिशिएट चेकआउट है वो हुआ है, बट उसके साथ अगर आप यहां पर देखो तो हमें ये इंफॉर्मेशन नहीं मिल रही है कि जिस भी प्रोडक्ट का इनिशिएट चेकआउट हुआ है उसकी प्रोडक्ट आईडी क्या है, उसकी जो करेंसी है वो क्या है, उसकी जो वैल्यू है, वो जो अमाउंट है, कितने अमाउंट का जो प्रोडक्ट है उसका इनिशिएट चेकआउट हुआ है। ये सारी इंफॉर्मेशन यहाँ नहीं उठ रही है, ठीक है, यहाँ हमें नहीं मिल रही है, ठीक है। यहाँ कहीं भी आप देखो तो इवेंट इन्फो में नहीं दिख रहा है। तो इवेंट इन्फो केवल इतना ही अभी के तौर पे केवल इतना ही रिकॉर्ड कर पा रहा है कि एक इवेंट हुआ है, एक ई कॉमर्स इवेंट हुआ है जिसका नाम इनिशिएट चेकआउट है, जो इस कंडीशन के ऊपर हुआ है, बस that's it. किस प्रोडक्ट का इनिशिएट चेकआउट हुआ है पिक्सल को नहीं पता है, उस प्रोडक्ट की वैल्यू कितनी, मॉनेटरी वैल्यू क्या है, पिक्सल को नहीं पता है। तो अब गाइज ये चीजें अगर हमें सेटअप करनी पड़ेंगी तो इसके लिए हमें गाइज हमारी डेटा लेयर के अंदर जो ई कॉमर्स बेस्ड डेटा है वो आनी चाहिए।
अब ये थोड़ा सा कॉम्प्लिकेटेड है। इसका सीधा सा मतलब ये है कि हमारी डेटा लेयर के अंदर इन्हांस्ड ई कॉमर्स बेस्ड चीज़ों का सेटअप होना चाहिए। अभी मैं आपको बताता हूं, मैं आपको जो चीज़ समझाना चाह रहा हूं गाइज, अगर हम लोग यहां पर आ जाते हैं, ठीक है, तो गाइज यहां पर अगर आप देखो तो चेकआउट तो हुआ है, ठीक है, बट अगर मैं वेरिएबल्स में जाता हूं तो यहां कुछ भी नहीं है। अगर मैं डेटा लेयर्स में जाता हूं तो कुछ भी नहीं है यहां पर। गाइस हमें चाहिए कि यहां पर डेटा लेयर्स में हमारे पास करेंसी हो, हमारे पास जो है यहां डेटा लेयर्स के अंदर हमारे पास जो है वो वैल्यू हो कि हमारा जो प्रोडक्ट है उसकी क्या वैल्यू। ये सारी इंफॉर्मेशन गाइस जब तक इस पर्टिकुलर इवेंट के ऊपर हमें नहीं मिलेंगी तब तक हम इन सारी इंफॉर्मेशन को हमारे जो इवेंट मैनेजर है उसके अंदर हम नहीं भेज सकते। तो अभी जो हम बात करें कि ई कॉमर्स सेटअप की, तो ये अभी भी पूरी तरीके से कंप्लीटली ई कॉमर्स सेटअप नहीं हुआ, इस चीज़ को आप ध्यान रखें। इसीलिए मैंने इस वीडियो को बनाया था कि आप इस बात को समझ सकें। अभी जो सेटअप हुआ है वो ये हुआ है कि बस इनिशिएट चेकआउट पेज लोड होने पर एक इनिशिएट चेकआउट का जो इवेंट है वो जो है आपको आपके इवेंट्स मैनेजर में दिखाई दे जाएगा बस। अब उस इवेंट के साथ क्या वैल्यू वगैरह एसोसिएटेड है वो आपको कोई भी वैल्यूज नहीं दिखाई दे। उसके लिए गाइज आपको एनहांस्ड ई कॉमर्स को सेटअप करना पड़ेगा। अब एनहांस्ड ई कॉमर्स का सेटअप भी डिपेंडिंग ऑन द वेबसाइट अलग अलग तरीके से होता है। और गाइज इसमें अगर आपकी वेबसाइट कस्टम वेबसाइट है तो 200% आपको डेवलपर की हेल्प चाहिए होगी। अगर वर्डप्रेस की वेबसाइट है तो, तो जैसा मैंने प्लगइन बताया था, प्लगइन के हेल्प से भी ये काम हो जाएगा। और अगर वर्डप्रेस की वेबसाइट के ऊपर आप डेटा लेयर के अंदर कोई डेटा सेंड करना चाहते हैं तो वो, वो भी मैं बता दूंगा अभी कि किस तरीके से वो आप सेंड कर सकते हो, या मैं दूसरे वीडियो में बता दूं, बता दूंगा आपको, क्योंकि इन्हांस्ड ई कॉमर्स बेस्ड जो सेटअप है वो हम लोग नेक्स्ट पर्टिकुलर वीडियो के अंदर कर लेंगे। अब गाइस अगर इतने सेटअप के साथ भी हम लोग हमारे एड्स रन करना चाहें तो ऐसे कोई प्रॉब्लम नहीं आने वाली है कि हमारे एड्स नहीं रन होंगे। लेकिन फिर भी अगर हम dedicated e commerce based setup करना चाहते हैं तो हम ये जरूर कहेंगे कि हमारी इंफॉर्मेशन अभी अधूरी है, हमारी इंफॉर्मेशन अभी पूरी नहीं हुई है, ठीक है। तो गाइस एक तरीका जो हम लोगों ने यहाँ पर डिस्कस किया था वो तरीका क्या था कि ई कॉमर्स बेस्ड जो हमारे इवेंट्स हैं GTM के थ्रू हम लोग सेटअप कर सकते हैं कस्टम कोड्स के थ्रू। दूसरा जो मैंने आपको तरीका बताया था that was basically the Facebook pixel की जो टेम्पलेट होती है उसके थ्रू। मतलब अगर आप ये सारी चीज़ें नहीं कर रहे हो, ये सारी चीज़ें आप नहीं कर रहे हो, तो उस पर्टिकुलर केस में फिर किस तरीके से आप फेसबुक पिक्सल की जो टेम्पलेट है उसको यूज में लेकर आप अपने फेसबुक बेस पिक्सल को सेटअप कर सकते हो, किस टाइप से जो इवेंट्स पिक्सल हैं उनको आप सेटअप कर सकते हो। अब गाइस दोनों चीज़ों को नहीं करना, एक ही चीज़ को करना है। मैं दोनों चीज़ें आपको एक ही वीडियो के अंदर बता जरूर दे रहा हूं, पर दोनों ही चीज़ों को करना नहीं, आपको एक ही चीज़ को करना है। तो गाइस हम लोग क्या करेंगे, मैं आ जाता हूँ यहाँ पर न्यू के ऊपर, ठीक है। मान के चलते हैं कि ये सारी चीज़ें नहीं है, मान के अभी चलते हैं कि ये सारी चीज़ें नहीं सेटअप किया। अब मैं अगर न्यू के ऊपर जाऊंगा और यहाँ पर मैं टैग के ऊपर जाऊंगा तो मैं नाम रखूंगा इसका फेसबुक पिक्सल ठीक है, और बेस पिक्सल है हमारे, और टैग कॉन्फ़िगरेशन में हम लोग जाएंगे। अब गाइस नॉर्मली अगर हमें गूगल एनालिटिक्स सेटअप करना था, Google Ads का रीमार्केटिंग कोड सेटअप करना, तो हमें टेम्पलेट्स मिल जाती हैं यहाँ पर। बट गाइस फेसबुक की कोई टेम्पलेट नहीं थी, तो आपको क्या करना पड़ेगा, जो कम्युनिटी टेम्पलेट गैलरी है इसके ऊपर आपको जाना पड़ेगा और यहाँ पर आप क्विकली ना सर्च कर लो फेसबुक का पिक्सल, ठीक है। यहाँ पर आप इस टाइप से फेसबुक पिक्सल सर्च कर लो और यहाँ पर आप देखो फेसबुक आर्काइव नाम से जो आपको टेम्पलेट दिख रही है इसको आप ऐड कर लो। अगर आप इस टेम्पलेट को ऐड करोगे तो ये आपको यहाँ पर इस टाइप से जो टेम्पलेट है वो दिखाई देगी। तो अब आपको ये टेम्पलेट सेलेक्ट कर लेनी, मतलब ऐड करने के बाद अगर आप जाओगे यहाँ पर न्यू के ऊपर तो आप देखोगे यहाँ पर आपको ये फेसबुक पिक्सल दिख रहा है। तो मैं इसको सेलेक्ट कर लूंगा और जैसे मैंने इसका नाम रखा था फेसबुक बेस पिक्सल, मैं ये सेलेक्ट कर लेता हूँ, राइट गाइस। इसके बाद आपको यहाँ पर पूरा कोड डालने की जरूरत नहीं, सिंपली आपको जो आपकी पिक्सल आईडी है उसको ही डालने की जरूरत है। तो पिक्सल आईडी तो आप इवेंट मैनेजर से ही उठाओगे ना, तो यहाँ से आप कॉपी करोगे और यहाँ से जैसे ये पिक्सल आईडी ये आपने कॉपी किया और कॉपी करने के बाद आप GTM पे आओगे, इसको यहाँ पर पेस्ट करोगे और आप स्टैंडर्ड पेज व्यू करते हुए इसको ऑल पेजेस के ऊपर आप फायर कर दोगे। इसको अगर आप ऑल पेजेस के ऊपर फायर कर दोगे तो उस पर्टिकुलर केस में क्या होगा, आपका बेस पिक्सल सभी पेजेस के ऊपर लग गया। तो हमें पूरा पिक्सल कोड उठाने की जरूरत नहीं, हमें कस्टम एचटीएमएल का टैग बनाने की जरूरत नहीं। ये एक टेम्पलेट है जिसमें वो बाकी सारी चीजें हैं, बस हमें कुछ चीजें यहां पर सेट करने की जरूरत है, अपनी पिक्सल आईडी डालने की जरूरत है, that's it, और कुछ नहीं करने की जरूरत। तो ये भी आप कर सकते हो, वो भी आप कर, दोनों ही कीजिए, दोनों नहीं कर देना है जैसे मैंने पहले बताया। उसके बाद गाइस जैसे अब तो ये बेस पिक्सल सेटअप हो गया, ठीक है। अब अगर आपको इस टाइप का जो इनिशिएट चेकआउट वाला जो इवेंट है इसको भी सेटअप करना है इसी टेम्पलेट के थ्रू, तो वो आप कैसे करोगे? तो गाइस अगर मैं न्यू के ऊपर वापस जाऊंगा तो आप यहां पर फिर से इसका नाम रखोगे फेसबुक इनिशिएट चेकआउट, ठीक है, event. It is totally up to you कि नाम क्या रखना चाहते हो आप, एक ही फॉर्मेट बना लो, उसी फॉर्मेट में आप जो है नाम रखो। तो मैं अगर टैग कॉन्फ़िगरेशन में जाता हूँ और फेसबुक पिक्सल में जाता हूँ, फिर से मेरे को फेसबुक पिक्सल की जो आईडी है वो यहाँ मेंशन करनी पड़ेगी अपनी, वो हम मेंशन कर देंगे। आप चाहो तो इस आईडी को एक वेरिएबल बनाकर सेव कर लो ताकि बार बार आपको कॉपी ना करना पड़े, ठीक है। तो वो भी आप कर सकते हो। तो मैं प्लस के ऊपर जाता हूँ यहाँ पर, और मैं प्लस के ऊपर जाता हूँ और यहाँ पर मैं मेंशन कर देता हूँ एक कि हमारी ये फेसबुक पिक्सल की जो आईडी है वो है, ताकि मुझे बार बार जो है इस चीज़ को ना पेस्ट करना पड़े। और जो ये वेरिएबल टाइप होता है गाइज, ये होता है कांस्टेंट, एक वैल्यू है ना, तो इसको मैं यहाँ मेंशन कर देता हूँ एंड गाइज मैं इसको सेव कर देता हूँ यहाँ पर, ठीक है। तो अब गाइज आपको यहाँ पर जो है ना बार बार आपको ये आईडी पेस्ट करने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है। बस आप यहाँ पर जाओगे और आप अपनी जो फेसबुक पिक्सल आईडी है इस टाइप से आप अपनी फेसबुक पिक्सल आईडी को सेलेक्ट कर लोगे और इस पर्टिकुलर वेरिएबल के अंदर जो आपने फेसबुक की पिक्सल आईडी सेव करी है वो तो है ही है। इसके बाद गाइज आपको क्या करना है, अब यहाँ पर इवेंट्स हैं, ठीक है। तो पहले हम लोग क्या कर रहे थे, इवेंट्स यहाँ से उठा के ला रहे थे। अब अगर हम इस पर्टिकुलर टेम्पलेट को यूज करें तो इवेंट्स उठा के लाने की हमें जरूरत नहीं है। हम लोग क्या करेंगे, यहाँ पर आ जाएंगे और यहाँ पर जो आप देख रहे हो, जैसे मेरे को इनिशिएट चेकआउट करना है तो मैं बस इनिशिएट चेकआउट यहाँ सेलेक्ट कर लूंगा और किस कंडीशन पे मेरे को इनिशिएट चेकआउट करना है वो मैं यहाँ पर ऑल पेजेस, ये जो हमारा ऑल पेजेस है ये तो करेंगे नहीं हम लोग, तो इनिशिएट चेकआउट वाला जो हमारा पेज है उस पर मैं सेलेक्ट कर कर इसको सेव कर दूंगा, तो हमारा जो इनिशिएट चेकआउट का इवेंट है वो सेटअप हो जाएगा। बट अगेन ये चीज़ें आपको समझाने के लिए कि ये सब सिस्टम किस तरीके से काम करता है, बट अभी भी जो कुछ इंफॉर्मेशन है वो हमारे इवेंट मैनेजर के अंदर नहीं गई है। कौन सी इंफॉर्मेशन, मतलब ये तो जा रहा है यहां पर कि भाई एक इनिशिएट चेकआउट हुआ है, ये इंफॉर्मेशन गई हमारे इवेंट मैनेजर के अंदर, बट कौन से प्रोडक्ट का इनिशिएट चेकआउट हुआ है, उसका अमाउंट क्या था, ये सारी चीजें जो है वो हमारे इवेंट्स मैनेजर के अंदर नहीं जा रही। तो ये कंप्लीट इंफॉर्मेशन हमारे इवेंट्स मैनेजर के अंदर नहीं जा रही। काम ऐसे भी हो जाएगा, जैसे मैंने बताया, ऐसा नहीं कि इससे काम नहीं होगा, ऐसे भी हो जाएगा। बट गाइस अगर हमें फिर वो इंफॉर्मेशन अपने सिस्टम के अंदर भेजनी है तो उसके लिए हमें क्या करना पड़ेगा, उसके लिए हमें हमारी जो डेटा लेयर है, जो हमारी डेटा लेयर उसके अंदर हमें कुछ इंफॉर्मेशंस को पॉपुलेट करना पड़ेगा। उस इंफॉर्मेशन को पॉपुलेट करने के लिए आपको समझना पड़ेगा कि आखिर इन्हांस्ड ई कॉमर्स क्या होता है। और जब आपको इन्हांस्ड ई कॉमर्स समझ में आ जाएगा तो आपको ये समझ में आ जाएगा कि यहां पर जो प्रोडक्ट रिलेटेड इंफॉर्मेशन है वो यहां पर इस वेरिएबल में किस तरीके से आएगी। तो गाइस हमें जो है यहां पर डेटा लेयर में उस इंफॉर्मेशन को पॉपुलेट करना पड़ता है। मैं अगर आपको एक तरीका बता देता हूं कि अगर हमारे पास वर्डप्रेस की वेबसाइट है तो किस टाइप से आप जो है ई कॉमर्स की जो डेटा है उसको यहां पर पॉपुलेट करा सकते हैं, या ई कॉमर्स बेस्ड जो इन्फॉर्मेशन है उसको अपनी डेटा लेयर में पॉपुलेट करा सकते हैं। तो गाइस उसके लिए हमारे पास एक जो प्लगइन है वो है, मैं प्लगइन के ऊपर जाता हूं, यहाँ पर ऐड न्यू। मैं केवल आपको दिखाना चाहता हूं ताकि आप ये समझ जाओ कि डेटा लेयर में जो इन्फॉर्मेशन हमें चाहिए वो किस टाइप की दिखती है, ठीक है। क्योंकि हम लोग बात करें कस्टम वेबसाइट की तो ये चीज़ वहां लागू नहीं होगी। कस्टम वेबसाइट में आपको डेवलपर की हेल्प से, अब इस बात को ध्यान रखिएगा आप, आपको डेवलपर की हेल्प से कुछ कोड को ना आपको अपनी वेबसाइट के ऊपर लगवाना पड़ेगा, ये श्योर है, ठीक है। देखो एक बात को समझो, अगर कस्टम वेबसाइट है तो बनाई तो डेवलपर नहीं होगी ना, मार्केटर ने तो वेबसाइट बनाई नहीं है। तो मार्केटिंग रिलेटेड कुछ कोड्स ऐसे होते हैं, कुछ चीजें ऐसी होती हैं जिसमें आपको डेवलपर की हेल्प लेनी पड़ेगी। एज अ मार्केटर आप उस चीज को नहीं कर पाओगे, इसको आपको समझना पड़ेगा। बट ये जरूर पता होना चाहिए आपको एज अ Digital मार्केटर कि आपको डेवलपर को बताना क्या है। अगर आप यही नहीं बता पाओगे कि डेवलपर को कि मुझे चाहिए क्या, तो, तो गड़बड़ी हो जाएगी ना। फाइन, तो पहले तो मैं आपको ये दिखा देता हूं कि हमें चाहिए क्या, और इस चीज को हम प्लगइन के थ्रू तो अचीव कर ले रहे हैं, बट इस चीज को अगर हमें डेवलपर के थ्रू अचीव करना है तो किस तरीके से करेंगे। तो इसके लिए हमारे पास एक प्लगइन है जो आप इंस्टॉल कर सकते हो। जैसे यहाँ पर GTM for WordPress एक प्लगइन है, उसको आप यूज़ कर लोगे यहाँ पर। तो GTM for WordPress को मैं यूज़ कर लेता हूँ यहाँ पर। मैं इस प्लगइन को एक बार इंस्टॉल कर लूँगा, जैसे ये है, ठीक है, Google tag manager for WordPress. और इसको प्लगइन को इंस्टॉल करने के बाद आपको केवल और केवल इस पर्टिकुलर प्लगइन को जो है ना वो एक्टिवेट करना है। तो गाइस जब मैंने इसको इंस्टॉल और एक्टिवेट कर दिया तो मैं यहाँ पर अपनी प्लगइन्स वाले सेक्शन के अंदर आ जाता हूँ, ठीक है। और यहाँ पर हम लोग देख लेंगे जो हमारी प्लगइन है वो ये है, ठीक है, जो हमारी प्लगइन है this is it, Google tag manager for WordPress, ठीक है, अल्फाबेटिकल ऑर्डर में होती है, ढूंढ लीजिएगा आप लोग। उसके बाद आप सेटिंग्स में जाओगे, यहाँ पर जब आप सेटिंग्स में जाओगे तो आपको जाना है यहाँ पर इंटीग्रेशन में। इंटीग्रेशन में आप सिंपली वू कॉमर्स के ऊपर चले जाओ। वू कॉमर्स में आप देखो यहाँ पर लिखा हुआ track enhanced e commerce, right. Make sure करें आप कि आपकी ये वाली जो चीज़ है ये चेक हो, मतलब ई कॉमर्स जो है इनहांस्ड ई कॉमर्स, इसकी ट्रैकिंग ऑन हो, ठीक है, बस यही आपको करना है। ये काम हम लोगों ने तो प्लगइन के थ्रू कर दिया, बट कस्टम वेबसाइट में प्लगइन तो होती नहीं है ना, तो ये काम प्लगइन के थ्रू फिर नहीं होगा, फिर ये काम डेवलपर के थ्रू होगा, राइट। गाइस डेवलपर्स के लिए, मतलब डेवलपर्स को आपको क्या बोलना है उसके लिए आप देख सकते हो यहाँ पर ये जो ऑफिशियल डॉक्यूमेंटेशन है ये है, ठीक है। तो मैं इसका लिंक एक बार के लिए यहाँ पर कॉपी कर लेता हूँ ताकि मैं आप लोगों को ये लिंक भी दे दूंगा एक बार के लिए, ठीक है, डिस्क्रिप्शन में। तो यहाँ पर आपको जाना है और यहाँ पर आप देखो ये जो सारे कोड है ना, जैसे ये वाला हमारा, अगर मैं बात करूं मेरे को लेट से मेरे को ट्रैक करना है परचेज को, ठीक है, तो मैं यहाँ पर आ जाऊं, जैसे ये प्रोडक्ट को ऐड करना है शॉपिंग कार्ट में, तो उसके लिए ये चीज़ है, ठीक है, ये कोड है जो आपको इंप्लीमेंट करवाना है डेवलपर से। उसी तरीके से अगर मैं बात करूं, यहाँ पर हम लोग नीचे आ जाते हैं, जैसे हम लोग आ जाते हैं चेकआउट हो गया ये, उसके बाद आ गया हमारा, जैसे अगर हम लोग जो परचेज है उसकी बात करते हैं, ये देखो मेजर परचेज। तो गाइस परचेज का जो आप देखते हो, तो गाइस ये जो स्क्रिप्ट आप यहां पर देख रहे हो, ये आपको स्क्रिप्ट उस पर्टिकुलर पेज के ऊपर लगानी है जहां पर जो है वो परचेज कंप्लीट होती है, जहां पर परचेज कंप्लीट होती है वहां पर आपको ये स्क्रिप्ट जो है वो डेवलपर को बोलनी है और डेवलपर ये स्क्रिप्ट जो है वो लगा देगा। फाइन। अब यहां पर आप देख रहे हो जैसे आईडी में ये एक प्रोडक्ट का आईडी है, ये जो रेवेन्यू है प्रोडक्ट का, ये जो टैक्स है प्रोडक्ट का, ये जो शिपिंग कॉस्ट है ये प्रोडक्ट की है। तो अब डेवलपर यही सारी चीजें उठा के थोड़ी ना रख देगा, है ना। तो वो डेवलपर क्या करेगा, इन सारी चीजों को डायनेमिकली फेच करेगा कि जैसे अगर कोई प्रोडक्ट का परचेज होता है और उसकी जो वैल्यू है वो पचास रुपए है उसकी वैल्यू, या उसकी वैल्यू जो है वो साठ रुपए है, या उसकी वैल्यू जो सत्तर रुपए है, तो वो वैल्यू यहां पर आ जाए रेवेन्यू के अंदर, तो वो, वो डायनेमिकली वहां से फेच करता है। ये सारे काम हम लोग प्लगइन के थ्रू कर ले रहे हैं। तो ये इंफॉर्मेशन डेटा लेयर में आ जाएगी और आप यहां देख सकते हो it's actually the data layer dot push, ठीक है, ये हमें चाहिए होता है और ये इंफॉर्मेशन हमें डेटा लेयर में चाहिए होती है। यहां पर गाइस ये जो आप डेटा लेयर देख रहे हो यहां पर हमें ये इंफॉर्मेशन चाहिए होती है। जब तक गाइस यहां पर ये इंफॉर्मेशन नहीं आएगी तब तक उस इंफॉर्मेशन को यूज करके हम इवेंट्स मैनेजर में उस इंफॉर्मेशन को नहीं भेज पाएंगे। तो गाइस कहां तक की स्टोरी समझ में आई कि बेस फेसबुक का बेस पिक्सल लगाना पड़ता है, वो पेज व्यू उठा लेता है। उसके बाद फेसबुक के डिफरेंट डिफरेंट जो है हमारे इवेंट्स के पिक्सल होते हैं, वो इवेंट्स को ट्रैक कर लेते हैं। बट इवेंट्स के साथ कुछ डायनामिक चीजें होती हैं या पैरामीटर्स होते हैं, उनको करने के लिए आपको जो ये डेटा लेयर का सिस्टम है इसको समझना पड़ेगा। इसको समझने के लिए बात ये समझ में आई कि ई कॉमर्स जो होती है इनहांस्ड ई कॉमर्स, उसको हमें एक्टिवेट करना पड़ेगा। वर्डप्रेस पे ये इजी है और अगर वर्डप्रेस पे ये हो सकता है प्लगइन के थ्रू तो कस्टम वेबसाइट पे ये हो सकता है थ्रू कोड्स। उसका जो डॉक्यूमेंटेशन है वो ये है। तो आपको डेवलपर को केवल ये बताना है कि ये रहा जो आपको कोड फायर करना है या जो आपको कोड लगाना है उस पर्टिकुलर पेज के ऊपर या उस कंडीशन पे जहां पे परचेज होती है, ये कोड लगाना है। और बस कुछ चीजों को आप डायनेमिकली बदल के दे दो मेरे को, जैसे ये रेवेन्यू, तो यहां पर जो भी रेवेन्यू हो वो आ जाए। जैसे यहां पर हम बात करें आईडी, तो प्रोडक्ट की आईडी जो भी हो वो यहां पर डायनेमिकली जो है वो आ जाए। तो उसके लिए डेवलपर क्या करेगा, जैसे पीएचपी में अगर वेबसाइट है तो कुछ पीएचपी का बैकएंड में कोड डालेगा जिससे कि वो डायनेमिकली यहां पर आ जाए। तो इसमें आप नहीं कर सकते, अगर आपको डेवलपमेंट नहीं आता है तो आप नहीं कर सकते इसको, ठीक है। तो इसको करने के लिए आपको डेवलपर की हेल्प चाहिए, और अगर कस्टम वेबसाइट है तो डेवलपर तो होगा ही होगा भाई, बनाई किसने होगी, अगर आपने खुद बनाई है तो फिर ये आपको इंप्लीमेंट करना आता होगा। तो इसमें डेवलपर के लिए भी जो है वो मतलब इंस्ट्रक्शंस है, प्रॉपर इंस्ट्रक्शंस है, बट आपको क्या ध्यान रखना है कि आपके काम के जो इवेंट्स हैं उनको आपको पिक करना है यहाँ से, जो आपके काम के इवेंट्स हैं, ठीक है, उनको आपको पिक करना है। जैसे परचेज हो गया, इनिशिएट चेकआउट हो गया, ऐड टू कार्ट हो गया, उनको आप पिक करके जो डेवलपर है उसको बता दोगे, समझा दोगे, वो उसको फायर कर देगा। और इस चीज़ का कंफर्मेशन आप कैसे लोगे, आप देख लोगे यहाँ पर जाकर, यहाँ पर जो डेटा है वो पॉपुलेट होनी शुरू हुई या नहीं हुई, या डेटा लेयर में डेटा आनी शुरू हुई या नहीं हुई। तो गाइस हम लोगों ने तो एक काम अपना कर दिया यहाँ पर प्लगइन के थ्रू, ठीक है, प्लगइन के थ्रू कर दिया। यहां पर अगर आप देखो तो ये चीज आपको दिखेगी भी, choose this option if you would like to track e commerce data using the enhanced e commerce tracking, use this plugins official guides to set up Google tag manager container. वो हम लोगों ने तो गूगल सेट, अ, टैग मैनेजर वगैरह कर रखा है, बस हमें इन, ट्रैक इनहांस्ड ई कॉमर्स करना था, ठीक है। और उसके बाद गाइज मैं यहाँ पर एक बार फिर से सेव चेंजेस कर दूंगा इस चीज़ को मेक श्योर करने के लिए। और गाइज इन सब चीज़ों को मैं क्लोज करता हूँ एंड गाइज मैं वापस आ जाता हूँ प्रीव्यू के ऊपर। प्रीव्यू के ऊपर जाने के बाद गाइस मैं ये केवल चीज़ समझना चाहता हूं कि डेटा लेयर में कुछ डेटा आ भी रही है या नहीं आ रही है, ठीक है। तो जहां तक मुझे लगता है डेटा लेयर में डेटा अब आनी चाहिए। तो अगर मैं यहां पर जाऊं, ठीक है, और मैं इसको पोलो के ऊपर चला जाता हूं यहां से और ऐड टू कार्ट करता हूं, ठीक है। अब ऐड टू कार्ट करने के बाद देखो आप यहां पर, जैसे मैंने ऐड टू कार्ट किया, यहां पर आप क्या देख रहे हो, something like add to cart यहां पर आपको दिख रहा है। ओके, ऐड टू कार्ट हमें दिखा, और ऐड टू कार्ट में अगर हम जाते हैं यहां पर, ठीक है, ऐड टू कार्ट में अगर हम लोग जाते हैं तो डेटा लेयर में अब आप देख रहे हो कि एक इवेंट हुआ है जो ऐड टू कार्ट हुआ है। और इवेंट के साथ अगर आप देखो तो यहां पर करेंसी कोड मुझे दिख रहा है, यहां पर मुझे आईडी दिख रही है, और यही प्रोडक्ट मैंने ओपन किया था, प्राइस दिख रहा है, टी शर्ट दिख रहा है। तो यहां पर डेटा लेयर में अब हमारे पास डेटा है, ठीक है। पहले क्या था, डेटा लेयर में कोई डेटा ही नहीं थी, बस हम ये कह पा रहे थे कि ये पेज व्यू हो तो ये इवेंट बना देना। अब अगर हमारे पास डेटा लेयर में डेटा है तो इसके बेसिस पर हम जो है डेटा लेयर वेरिएबल्स बना सकते हैं। डेटा लेयर वेरिएबल्स के बेसिस पर फिर जहां भी चाहे हम वो इंफॉर्मेशन भेज सकते हैं, जहां भी चाहे इंफॉर्मेशन भेज सकते हैं। हमारा जो मुद्दा है वो कहां भेजने का मुद्दा है, वो अभी फेसबुक पिक्सल में है। बट यहीं से टॉपिक शुरू होता है enhanced e commerce measurement using Google analytics का। तो जब हम लोग बात करते हैं, थोड़ा सा टॉपिक इधर उधर जा रहा है, बट जब हम लोग बात करते हैं कि इनहांस्ड ई कॉमर्स का जो मेजरमेंट है ठीक है, वो हमें करना है गूगल एनालिटिक्स के थ्रू। तो यही सारी चीजें तब भी करते हैं हम लोग, ठीक है, डेटा लेयर्स में डेटा को पॉपुलेट कराते हैं और उसके बाद उस इंफॉर्मेशन को with the help of data layer variables और टैग्स हम लोग भेज देते हैं गूगल एनालिटिक्स के अंदर। तो गूगल एनालिटिक्स के अंदर हमारी जो डेटा है वो दिखने लगती है। तो बात समझ में आ रहा है, ठीक है। मैं चाहता था कि इस पर्टिकुलर सेक्शन को दूसरे वीडियो में बताऊं, पर ठीक है, वो फ्लो में जो है अगर आपको समझ में आ रहा है चीजें तो मुझे बेहतर लगेगा कि आपको चीजें समझ में आ रही हैं कि सिचुएशन क्या है, कहां पर हम फंसते हैं और क्या हमें एक्चुअल चीजें चाहिए। तो अगर आप देख रहे हो कि आपके जो डेटा लेयर में ये सारी चीजें हैं तो आपको खुश हो जाना चाहिए कि अब हमारा 90% जो काम है वो हो चुका है। फाइन, हमारे पास डेटा है, अब बस इसे सिंपली हमें फेसबुक के जो दूसरे इवेंट्स हैं उनके साथ भेजनी है कि अगर इवेंट होता है हमारा ऐड टू कार्ट, तो ऐड टू कार्ट इवेंट भेजो, साथ में डेटा भेज दो, तो वहां पर हमें ये चीज दिख जाएगी, ठीक है। तो अगर मैं आपको दिखाऊं, जैसे मैंने पहले इस चीज को किया होगा, तो अगर मैं आपको दिखाता हूं यहां पर जैसे परचेज है, ठीक है, तो 6 इवेंट्स अगर परचेज के हुए हुए हैं तो आप देखना कुछ जो इवेंट्स हुए हैं, ठीक है, वो विदाउट इंफॉर्मेशन जो है वो यहां पर आपको दिखाई देगा। जैसे मैं रिसेंट एक्टिविटीज में जाता हूं तो आप देखो इस वाले केस में तो 5 पैरामीटर्स हुए हैं। देखो प्रोडक्ट भी जा रहा है, आईडी भी जा रही, क्वांटिटी भी, वैल्यू कितनी थी, करेंसी क्या थी, नंबर ऑफ आइटम्स कितने थे एक्चुअली जो परचेज हुए। ऐसा तो नहीं था कि ऐड टू कार्ट चेकआउट करने के बाद 5 आइटम्स को एक साथ रख के परचेज कर दिया। तो अब आपको समझ में आ रहा है कि ई कॉमर्स की जो डेटा होती है वो क्या होती है और कितनी डेटा हमें पिक्सल के अंदर चाहिए। पिक्सल मतलब यहां पर जो है वो है इवेंट्स मैनेजर, कि कितनी डेटा हमें इवेंट्स मैनेजर के अंदर चाहिए और उसके लिए पूरा ये जो इकोसिस्टम है वो किस तरीके से बिल्ट होता है। बस एक थोड़ी सी प्रॉब्लम है जो आपको लग रही होगी, दैट इज एक्चुअली ये वाला सेक्शन। तो गाइस आपको कुछ नहीं करना, आपको बस बोलना है कि ये वाली जो इंफॉर्मेशन देखो यहां पर पूरा लिखा हुआ है, when the page loads, otherwise use an event when the transaction data becomes available। तो ये इंफॉर्मेशन आप डेवलपर को दे दोगे, वो अपने आप कर देगा। बस उनको ये बताना है कि हर परचेज के ऊपर हमें ये इंफॉर्मेशन चाहिए, वो इस बात को समझ जाएंगे और according to the code of their website वो इस चीज को इंप्लीमेंट कर देंगे, ठीक है। वैसे जो हमारे सीएमएस होते हैं उनमें सब में कुछ ना कुछ प्लगइन्स वगैरह होती हैं जिससे कि ये डेटा पॉपुलेट हो जाती है, ठीक है, जिससे डेटा पॉपुलेट हो जाती है। अब चीज़ें एडवांस हो चुकी है, शॉपिफाई की बात करो तो वहाँ पर भी डेटा पॉपुलेट हो जाती है, अगर हम वर्डप्रेस की बात करें वहाँ पर भी हो जाती है, मैजेंटो की बात करें वहाँ पर भी हो जाती है। तो जितने भी आ, हमारे दूसरे टूल्स हैं उनमें हो जाती है डेटा ये पॉपुलेट। इसी टाइप से जैसे मैंने यहाँ पर एक जो है जुगाड़ लगाया हुआ उस डेटा को पॉपुलेट करने का, अगर मैं उस प्लगइन को ना लगाता तो वर्डप्रेस की वेबसाइट का भी तो अपना कोड होता है। जैसे यहां पर मैं जाता हूं, ठीक है, ये मैं वूका यहां पर मैं आ जाता हूं जैसे अपीयरेंस प्लगइन्स में, ठीक है, और मैं प्लगइन एडिटर में जाता हूं।
तो क्योंकि वू कॉमर्स के अंदर ये सारा काम हो रहा है ना, तो मुझे अगर एडिट करना भी होगा तो मुझे वू कॉमर्स की जो प्लगइन है उसको मुझे एडिट करना होगा, है ना। तो यहाँ पर अगर मैं प्लगइन एडिटर में जाता हूं तो कौन सी प्लगइन मेरे को एडिट करना, मतलब मैं अब बात कर रहा हूं डेवलपर टाइप की, ठीक है। डेवलपर भी यही करेगा जाकर, ठीक है, अपनी वेबसाइट में, चाहे जिस टेक्नोलॉजी पे बनी हो वेबसाइट। तो मेरे को जैसे वू कॉमर्स करना है तो मैं वू कॉमर्स में चला गया and if I am going to select the WooCommerce, तो आप देखोगे कि वू कॉमर्स का जो हमारी प्लगइन है उसके पीछे बैकएंड में जो हमारे डिफरेंट डिफरेंट पेजेस हैं उन पेजेस में मुझे जाकर परचेज वाले पेज को ढूंढना पड़ेगा और परचेज वाले पेज के ऊपर जाने के बाद मुझे ये वाला जो कोड है वो ये लगाना पड़ेगा। ये वाला जो हमारा कोड है ये मुझे परचेज वाले पेज के ऊपर लगाना पड़ेगा। और ये जो बाकी की जो डेटा है जो आप यहाँ पर देख रहे हो, इस पर्टिकुलर डेटा को मुझे डायनेमिकली चेंज कराना पड़ेगा। फिर भी मुझे डायनेमिकली चेंज करना पड़ेगा, ये कोड मैं लगा दूंगा तो, तो यही सब कुछ आ जाएगा वहां पर, डायनेमिकली उठ के आना चाहिए ना वो चीज़ है। तो गाइज अगर मैं यहाँ आ जाता हूँ जैसे वू कॉमर्स के ऊपर, ये जो हमारी प्लगइन है, तो गाइज अगर आप देख रहे हो यहाँ पर जैसे मैं वू कॉमर्स डॉट पी एच पी में आ चुका हूँ, तो यहाँ पर गाइज बहुत सारे जो है कोड है, इन्हीं कोड्स में जहाँ पर भी जो है परचेज वाली इंफॉर्मेशन होगी वहां पर जाकर जो डेवलपर होगा वो इसको जो है वो इंप्लीमेंट कर देगा इस पर्टिकुलर कोड को। तो अब वेबसाइट किसी भी टेक्नोलॉजी में है, अगर डेवलपर है और बैक एंड के कोड का एक्सेस है तो वो जाकर इसको इंप्लीमेंट कर देगा। हमने ये काम एक छोटे से बटन क्लिक से कर दिया। मतलब मुद्दा क्या है, मुद्दा है डेटा लेयर में डेटा का आना। अगर ये बात समझ में आ गई तो सारा काम ऐसे ही ईजी हो गया आपका, ठीक है। तो अगर ये आ गई तो आपको थोड़ा सा सुकून होना चाहिए कि हमारा बहुत सारा जो ट्रैकिंग का काम है वो हो गया। तो गाइज स्टार्टिंग से हमें ये बात समझ में आनी चाहिए कि डिफरेंट डिफरेंट वेबसाइट्स के हिसाब से pixel based different different events जो हैं वो हमें पिक करने होते हैं, वो हमें कॉन्फ़िगर करने होते हैं। दोस्तों आशा करता हूं वीडियो आपको समझ में आया होगा और क्या-क्या समस्या होती है ये भी आपको समझ में आ गई होंगी। नेक्स्ट पर्टिकुलर वीडियो में मैं इस चीज की भी बात कर लूंगा किस टाइप से अगर ये डेटा आ चुकी है अब आपके डेटा लेयर में, तो इसको किस टाइप से आपको वेरिएबल्स के साथ और उन सारी चीजों के साथ यूज करके किस तरीके से आप इसकी इंफॉर्मेशन जो है वो अब आप अपने इवेंट्स मैनेजर के अंदर सेंड कर सकते हो, अलॉन्ग विद that कि जो रेवेन्यू वगैरह वाली इंफॉर्मेशन है वो भी वहां पर चली जाए। तो गाइस आई बिलीव बहुत सारे कॉन्सेप्ट्स चीजें जो हैं वो आपको क्लियर हो गई होंगी। नेक्स्ट वीडियो में और भी बहुत सारी चीजें क्लियर हो जाएंगी। तो ये गाइस एक तरीके से पूरा ई कॉमर्स का ट्रैकिंग का सेटअप है या डेटा का जो सेटअप है वो है। और इसके बाद फिर कैटलॉग बनाने की बात आ जाती है और उसके बाद फिर हम हमारे जो कैंपेन्स हैं उनको रन करना शुरू कर देते हैं। बट गाइस अगर बेहतर लेवल पर ट्रैकिंग करना चाहते हैं तो फिर इस टाइप की जो चीजें हैं वो हमें समझ में आनी चाहिए। इस पर्टिकुलर वीडियो में इतना ही, मिलता है नेक्स्ट वीडियो में। Till then good bye.